दंसण वय सामाय पोसह पढ़िमाय बंध बंभ चित्ते। आरंभ पेश उद्दिष्ट वजय समण भूय। एक महीने तक सम्यक्त्व की अर्थात सम्यक दर्शन की दृष्टि की निर्मलता की कोशिश, उसका पुरुषार्थ, पुनः दो महीने अर्थात सम्यक्त्व को साथ लेकर दो महीने तक व्रत की आराधना, फिर दर्शन और व्रत को साथ लेकर तीन महीने तक सामायिक की आराधना। इस पर हमारी चर्चा हो चुकी है। अब हम अगली प्रति, प्रतिमाओं को समझते हैं। ये तीन, दो, पांच और एक छह, इस तरीके से छह महीने आपके पूरे होते हैं। अब अगला जो चरण है वो है चार महीने तक पौषध प्रतिमा की आराधना करना। पहली प्रतिमा का समय है एक महीने, दूसरी प्रतिमा का समय दो महीने, तीसरी प्रतिमा का समय तीन महीने और चौथी ये पौषध प्रतिमा है, इस प्रतिमा का जो समय है वो है चार महीने। चार महीने तक पौषध प्रतिमा की आराधना करना, इसकी उपासना करना, इस प्रतिज्ञा को, इस व्रत को जीवन में, इस संकल्प को लेकर चलना कि हम चार महीने तक पौषध की आराधना करेंगे। पौषध का जो मतलब होता है वो होता है पर्व। जैसे आजकल हम कहते हैं ना तिथि, तिथि पर्व पौषध एक ही मतलब है। तो हमारे यहाँ पे पौषध प्रतिमा का जो पूरा नाम है वो है पौषधोपवास, या इसे इसे कम प्रोषधोपवास। प्रोषध कहते हैं पर्व को, किसी तिथि को, और उपवास कहते हैं भोजन के साथ यदि हो सके तो पानी का त्याग करके पूरे तरीके से तिथि के पर्व पर उपस्थित होकर धर्म ध्यान की आराधना करना, उसी को हम क्या कहते हैं, पौषधोपवास कहते हैं। या इसका एक और मतलब भी होता है। प्रोषध का मतलब होता है एक बार भोजन करना, तो पौषधोपवास का मतलब होगा कि एक बार भोजन करके बाकी सारे के सारे सांसारिक कृत्यों से छुटकारा पाके, मुक्ति पाके धर्म ध्यान स्वाध्याय आदि की आराधना करना।
इसी प्रोषधोपवास की व्याख्या करते हुए पंडित श्री आशाधर जी ने अपने आगार धर्मामृत में बोला है, स प्रोषधोपवासो य चतुष्प्रव्या यथा गमम साम्य संस्कार दाढ़्याय चतुर्भुक्त्यज्जनम सदा। कि सप्रोषधो प्रोषधोपवासो, वह प्रोषधोपवास है, वह पौषध की साधना है। कौन सी? यह चतुष्पर्व्या, जो इन चार पर्वों पर यथागमम, जैसे आगमों में कहा गया है, जैसे सूत्रों में वर्णन है, उसी तरीके से साम्य संस्कार दार्ढ्याय, वो जो तुम सामायिक पहले तीसरी प्रतिमा में पूरी करके आ चुके हो, उस सामायिक की और दृढ़ता के लिए, उसकी और परिपक्वता के लिए, उसकी और विस्तार के लिए, या उसे कहें कि उसे और जीवन में विस्तार और फैलाव के लिए साम्य संस्कार दार्ढ्याय, ये ध्यान रखने वाली बात है। इसी की तरफ आपको अपना ध्यान इंगित करके रखना है, अपना ध्यान बनाए रखना है कि साम्य संस्कार दार्ढ्याय, साम्य के जो संस्कार आपने सामायिक में बनाए हैं तीन महीने तक, वैसे तो ये सामायिक की साधना का एक श्रावक के लिए, क्योंकि श्रावकों के व्रतों की, श्रावकों के प्रतिज्ञाओं का वर्णन चल रहा है, तो जहां साधु का तो पूरे 24 घंटे सामायिक में जाते हैं, वहां एक गृहस्थी के लिए ये बोला गया है कि दो वक्त, वैसे तो तीन वक्त कहा है, तीन संध्याओं में, सुबह, दोपहर और शाम, इन तीन वक्तों पर उसको सामायिक करनी ही करनी चाहिए। पर यदि वो तीन वक्त नहीं कर सकता तो दो वक्त तो उसको सामायिक करनी चाहिए, एक सुबह और एक शाम को। परंतु जब सामायिक प्रतिमा अंगीकार की जाती है तो तब सामान्य सामायिक की तरह, जब आप बिना प्रतिज्ञा, जैसे व्रतों में भी एक सामायिक शिक्षा व्रत है, तो जब आप सामायिक शिक्षा व्रत ग्रहण करते हैं तो उसमें कोई ऐसा नहीं होता कि अब करना है या अभी करना है, ऐसा नहीं होता। उसमें जब आपकी सुविधा होती है तब आप सामायिक करते हैं। हाँ, बस उसका एक नियम ये होता है कि महीने में इतनी बार या हफ्ते में इतनी बार या दिन में हम एक सामायिक तो करेंगे ही करेंगे, उसका कोई वक्त फिक्स नहीं होता। जब भी आपको वक्त मिलता है तब आप उसको क्या कर लेते हैं, कर लेते हैं, तब आप उसका आचरण कर लेते हैं, तब आप सामायिक कर लेते हैं। परंतु जब प्रतिमा ग्रहण की जाती है, जब ये प्रतिज्ञा ग्रहण की जाती है सामायिक की, तब आप अपनी मर्जी पे नहीं डिपेंड करते कि भैया जब मन करेगा या जब अवसर मिलेगा या जब टाइम होगा, जब खाली बैठेंगे तब सामायिक करेंगे। नहीं, यहां आपको बंधित होना पड़ता है, अपने आप को संकल्पबद्ध करना पड़ता है कि सुबह, दोपहर और शाम, ये तीन वक्त तक तो हम सामायिक करेंगे ही करेंगे, तीन महीने तक।
ये होती है सामायिक प्रतिमा में आपकी प्रतिज्ञा, यह सामायिक की प्रतिमा, ये संकल्प कि सुबह, दोपहर और शाम, इन तीन संध्याओं में तो सामायिक करेंगे ही करेंगे, फिर चाहे कुछ भी हो जाए। जब इस संकल्प को अंगीकार किया जाता है, उसके बाद ये अगला चरण है जहां सुबह, दोपहर, शाम आप तीन वक्त आपने लिए थे। अब इसमें यह क्या कह रहे हैं कि सबसे पहले कि पुरुषोपवास उसे कहते हैं, किसको कहते हैं? तो कह रहे हैं यत चतुष्पर्व्या यथागमम, जैसे चार पर्वों में आगमों में कहा गया है, चतुर्भुक्त्य झनम तदा, कि सदा कि चार भुक्ति का अर्थात चतुर्भक्त का, चार प्रकार के आहार का और चार बार के आहार का त्याग किया जाता है। क्योंकि पहले दो बार आहार होता था सुबह और शाम को, ठीक है, या दो बार आहार होता था दोपहर में या शाम को, इस तरीके से दो बार खाना होता था पूरे दिन में। और इस एक दो बार हो गए तो क्योंकि जिस दिन उपवास करना होता था, क्योंकि ये प्रतिज्ञा ली जा रही है ना पौषध प्रतिमा की, तो जो पौषध प्रतिमा वाला होता था वो चार भुक्त का, चार भक्त का त्याग करता था। आज भी हम कहते हैं ना चतुर्भक्त, षष्ठ भक्त, अठम भक्त, दशम भक्त, क्यों कहते हैं? तो इसके लिए कहा है कि दो चतुर्भक्त मतलब उपवास के दो, क्योंकि दो एक दिन में दो बार खाना, दो तो वो त्याग हो गए। उपवास से पहले दिन शाम का भोजन भी त्यागा जाता है। जिस दिन धारणा की जाती है तो धारणा में सायंकालीन भोजन भी त्याग किया जाता है, इसलिए उसको क्या कहा जाता है? चतुर्भुक्त कहा जाता है। और फिर अगले दिन जिस दिन पारना होता है, सुबह सुबह भोजन पर नहीं टूटा जाता, सुबह के भोजन का भी त्याग किया जाता है और अगला जो दूसरी बार का भोजन है उससे पारना किया जाता है। इस तरीके से चार भक्त का त्याग होता है। उपवास के दिन दो, उपवास से पहले दिन का शाम और पारने के दिन की सुबह का भोजन, इस तरीके से ये चार भक्त का त्याग किया जाता है, तब जाकर प्रोषधोपवास आपका पूरा होता है। आप कहोगे ये तो बड़ा कठिन मामला हो गया, क्योंकि हम तो उपवास के पहले दिन शाम को भी खा लेते हैं, फिर पारना जिस दिन आता तो सुबह सुबह खा लेते हैं, हम तो सुबह सुबह पारना कर लेते हैं। तो पर पौषधोपवास करते कहाँ हो, प्रतिमाओं का आराधन कहाँ करते हो? प्रतिमाओं का जब आराधन होगा तो इसी विधि से होगा, इसी तरीके से होगा कि आपको पौषध के जिस दिन उपवास होगा पौषध का, उससे पहले एक दिन पहले क्या करना होगा, भोजन का त्याग करना होगा। और यदि आपको ये कठिन पड़ता है आरंभ में, यदि कठिन लगे, उसके लिए फिर दूसरा कहा है कि एक बार भोजन करना। भोजन का त्याग तो होगा, जैसे आप मान लीजिए कि पौषध के दिन आप एकासना करना चाहते हो, उपवास नहीं, तो पहले दिन का शाम का भोजन तो फिर भी त्यागना होगा, फिर दूसरे दिन की सुबह का भी भोजन त्यागना होगा, फिर अगली बार जो आपका दूसरी बार का भोजन होता है वो तब दूसरी बार का भोजन ग्रहण किया जाता है। इस तरीके से पौषध की आराधना होती है। परंतु याद रखना कि भोजन केवल आपके लिए वो जो पाक्षिक श्रावक होते हैं ना, पाक्षिक श्रावक का मतलब होता है जिनका प्रतिमाओं की तरफ अभी वो नहीं है। जैसे आप इसे ऐसा समझ सकते हैं कि जब एक व्रतधारी श्रावक पौषध करता है तो वो एकासने के द्वारा कर सकता है, क्योंकि व्रतों में भी पौषध की आराधना का वर्णन है, उसमें भी एक व्रत है पौषधोपवास करना, पौषध की आराधना करना। जब व्रतधारी श्रावक पौषध का आराधन करता है तो तब वो एकासना से भी कर सकता है। परंतु जब एक, ये दिगंबर परंपरा के अनुसार करें, श्वेतांबर में तो वो भी विधान नहीं है, पर हाँ यदि आपको ये लगता है कि हाँ मुझ में है ऐसा बल, ऐसा सामर्थ्य है, मैं भोजन को त्याग सकता हूं, तो फिर उसके लिए कहा है कि प्रतिमाधारी जो श्रावक होगा, जो पौषध की प्रतिमा ग्रहण करेगा, वो फिर चार भक्त का त्याग करना ही करना होगा। और आजकल जो हम करते हैं वो सिर्फ दो भक्त का त्याग करते हैं। आजकल जो हमारा उपवास होता है ना, उसकी प्रतिज्ञा तो हमारी होती है चतुर्भक्त की, कि चार भुक्ति का त्याग करते हैं, चार बार के भोजन का त्याग करते हैं। कहते तो हैं हम, संकल्प तो चार बार के भोजन के त्याग के होते हैं, पर गजब ये है कि त्याग हमारा दो ही वक्त का होता है। क्यों? कारण ये है कि उपवास के पहले दिन हम भोजन करते हैं शाम को, फिर उपवास के दूसरे दिन जैसे ही पारना आता है तो पारने में सुबह सुबह भोजन ग्रहण कर लिया जाता है। यही गड़बड़ी हो जाती है। चतुर्भक्त का त्याग कहाँ हुआ? प्रतिज्ञा आपने ली थी चार भक्त के त्याग की, और आपने किया, निभाया आपने केवल दो भक्त का। दो भक्त मतलब दो, एक दिन के दो भोजनों का त्याग किया है। आप, और यदि ऐसा है, आप कहोगे कि नहीं चतुर्भक्त का मतलब होता है चार प्रकार के आहार का, है ना, खा, क्या बोलते हैं उसको, असन पान खादिम स्वादिम। ये यदि ये अर्थ करते हो तो फिर उसको बढ़ाया क्यों जाता है? चतुर्थ भक्त चतुर्भक्त ही रहना चाहिए ना, छठ भक्त, अठम भक्त, दसम भक्त क्यों होता है? कारण क्या है कि ये बढ़ते चले जाते हैं भक्त? वजह सिर्फ इतनी ही है कि चतुर्भक्त का मतलब साफ है यहां पर कि उपवास के दिन, उससे पहले के सांध्य का, संध्या के समय का, शाम के समय का, और उपवास के पारने वाले दिन सुबह के भोजन का त्याग किया जाता है। तब चार भक्त पूरा होता है, तब उपवास पूरा होता है। और हम तो केवल दो भक्त का ही त्याग करते हैं, पहले दिन का और दूसरे पहले जिस दिन उपवास का होता है उसी दिन का। आ, कुछ एक होते हैं जो नवकारसी पोरसी आगे तक आगे ले जाते हैं, परंतु चाहे नवकारसी करो या पोरसी, यदि नवकारसी या पोरसी आपका पहला भक्त है, मतलब कि पहला भोजन है, तो आप उससे पारना नहीं कर सकते। आपको पारना सीधा करना पड़ेगा अगला, जो अगला दूसरा भोजन, जब आप दूसरी बार भोजन करते हो, मान लीजिए कि सुबह नाश्ता करते हैं, फिर दोपहर में भोजन करते हैं, या दो तीन बजे जब भी खाना खाते हैं, तो आपको वही दोपहर कालीन भोजन ही करना चाहिए, तभी आपका उपवास चतुर्भक्त पूरा होता है, नहीं तो नहीं होता।
पर खैर ये तो बड़ा वो तर्क वितर्क का काम चल जाएगा, इसमें हमें नहीं पढ़ना। पर यहाँ पर पौषध उपवास का मतलब यही है, पहले दिन संध्या का भोजन छोड़ना, फिर उपवास के दिन दो भोजन छोड़ना, फिर उसके अगले दिन फिर एक भोजन करना, एक भोजन छोड़ना। इस प्रकार ये चतुर्भक्त पूर्वक उपवास होता है। तो यहाँ पर क्या है, चतुर्भुक्त्य जन्म सदा, चार, ये जो चार भुक्तियां हैं, ये चार बार में जो भोजन किया जाता है, सदा काल इनका त्याग करना। सदा काल, सदा काल मतलब जितनी बार भी आप औषध उपवास करेंगे उतनी बार आपको त्याग करना होगा। अब इसमें यह कह रहे हैं यह चतुर्पर्व्या, जो चार पर्वों में ये चार भुक्तियों का, ये चार बार भोजन का त्याग किया जाता है। चार पर्वों में चार बार भोजन का त्याग करना मतलब चार पर्वों में उपवास ही रहना। अब ये चार पर्व कौन से हैं? दिगंबर शास्त्रों में ये चार पर्व हैं, दो अष्टमी और दो चतुर्दशी। महीने में आती शुक्ल पक्ष की अष्टमी, शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी, कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी और कृष्ण पक्ष की चतुर अष्टमी। इस तरीके से ये चार चार पर्व वहां पर आते हैं। अब आते हैं श्वेतांबर पर्व में। श्वेतांबरों में निश्चित नहीं है। निश्चित का मतलब ये नहीं कि इसी इसी तिथि को पक्का करना है, वो आपको चुनाव करना है कि आपको चतुर्थी, तृतीया, द्वितीया, प्रथमा या आपको पंचमी अच्छी लगती है। जिस तिथि भी को भी आपका मन भा जाए आप उन तिथियों को पक्का कर लें, परंतु चार तिथियां जरूर होनी चाहिए। महीने में ये चार दिन निश्चित होने चाहिए कि इन चार दिनों में हम पौषध करेंगे। और ये चार तिथियां कोई सी भी हो सकती हैं, आपके लिए कोई भी कोई सी भी हो सकती हैं, पर क्योंकि यहाँ पर आशाधर जी कह रहे हैं तो आशाधर जी ने कहा है कि दो अष्टमियां और दो चतुर्दशियां, ये चार दिन एक श्रावक जो पौषध प्रतिमा वाला है, इन चार तिथियों में उसे पौषध की आराधना करनी होती है, वो भी उपवास के साथ। और उपवास का मतलब है चतुर्भुक्ति के साथ, चतुर्भुक्ति के त्याग के साथ। अब जब ये चतुर्भुक्ति के त्याग के साथ ये उपवास किया जाता है तो इसका लक्ष्य क्या होता है, इससे क्या होगा, क्या करना है इसमें? तो पंडित आशाधर जी ने ही कहा है, और इसके अलावा जहां भी शास्त्रों में पौषध का वर्णन आता है वहां पर जब हम ये पौषध उपवास करते हैं तो पौषध उपवास में केवल तीन चीजें करणीय होती हैं। तीन चीजें, ये तीन चीजें आप कर सकते हैं, चौथी चीज का कोई विधान नहीं है। पहला कि आप स्वाध्याय कर सकते हैं, ठीक है। यदि कोई आगम, कोई प्रवचन साहित्य, कोई महापुरुषों का चारित्र का स्वाध्याय, ये सब कुछ चल सकता है। स्वाध्याय करना ये पौषध उपवास में चलेगा। दूसरा, दूसरे, क्योंकि आप सामायिक में तो होते ही हैं, तो सामायिक की साधना करना ये भी आप कर सकते हैं। और तीसरा तीसरा आप ध्यान कर सकते हैं। ध्यान की ही अगला, ध्यान का ही अगला चरण है कायोत्सर्ग। कायोत्सर्ग भी परोषधोपवास में, पौषध में कायोत्सर्ग भी किया जाता है। इस तरीके से ये चार चीजें हैं, स्वाध्याय, ध्यान, कायोत्सर्ग और सामायिक तो जुड़ी ही है। तो सामायिक के साथ स्वाध्याय और ध्यान और कायोत्सर्ग, ये तीन चीजें आप पौषध में, पौषध उपवास में कर सकते हैं। इसके अलावा बातचीत करना ये नहीं हो सकता, संसार की वार्ताएं करना ये नहीं हो सकता, किसी अपने अलावा किसी अन्य प्रकार का विचार या चिंतन आने देना ये नहीं हो सकता। प्रोषध उपवास का यहाँ पर शर्त है साम्य संस्कार दाढ़ाय। अभी तक तीन महीने तक आपने जो वो सुबह दोपहर शाम का जो सामायिक की तीन महीने तक आराधना की है कि सुबह भी करनी, दोपहर में भी करनी, शाम शाम को भी करनी, क्योंकि ये प्रतिमा है ना, इसमें प्रतिज्ञा ली जाती है, संकल्प लिया जाता है। तो तीन महीने तक आपने ये जो अभी तक किया था, अब चार महीने तक क्या करोगे कि उसे और दृढ़ बनाने के लिए उस साम्य संस्कार को, अर्थात समता के भाव को, उस अपने भीतर के राग द्वेष विहीन निर्विकल्प दशा को और दृढ़ बनाने के लिए और गहराई देने के लिए, तब आप क्या करते हो, ये चार दिन निश्चित कर देते हो महीने में कि सारे सांसारिक प्रपंच छोड़कर, सारे काम धंधे छोड़कर, सारे सावध्य योगों का त्याग करके, सारे पाप कर्मों का त्याग करके, सारी दुनियावी बातों से दूर हटके मैं केवल और केवल एक दिन रात के लिए बस जाकर ध्यान, स्वाध्याय, कायोत्सर्ग, सामायिक, संवर, इसी की आराधना करूंगा और कुछ नहीं। तो आप समझ गए कि पौषध किस लिए की जाती है। पौषध केवल समता भाव की आराधना को जो पहले से चल रही है उसकी और वृद्धि हो, और उसमें बढ़ाई हो, और उसमें वर्धमान हो, हीयमान नहीं, और वो बढ़े, समता भाव और प्रकट हो और गहन हो। कैसे हो, किस तरीके से हो, कौन से उपायों से हो। तो आजकल जैसे तुम लोग डॉक्टरों के पास जाते हो ना, डॉक्टर बोलते हैं कि भैया इतने इतने दिनों पर आपको चेकअप करवाने के लिए आते ही रहना है हॉस्पिटल में। तो आप जाते हैं निश्चित दिन में, पंद्रह दिन, बीस दिन, महीने, दो महीने में आपको एक दिन पक्का है आपका कि इस दिन डॉक्टर के जाएंगे, नहीं तो कहीं बीमारी और बढ़ ना जाए, कहीं रोग रोगग्रस्त ना हो जाए। तो डॉक्टर की बातों पर तुम बड़ा ध्यान देते हो, पर भगवान की बात पर कान कब दोगे? भगवान कहते हैं कि भैया थोड़ा शांत होकर बैठो, बड़ी प्रपंच मचाते हो पूरे महीने, बड़ा हल्ला गुल्ला, बड़ी भागम भाग, बड़ी दौड़ दौड़ धूप करते हो, थोड़ा विश्राम करने का दिन निश्चित करो। चार दिन कोई बहुत ज्यादा नहीं होते, चार दिन कोई ज्यादा है क्या महीने में? पर लोगों के लिए तो चार दिन क्या, एक दिन भी बड़ा भारी पड़ता है।
पौषध करने वाले, क्योंकि अन्नगत शरीर पर इतनी आसक्ति है कि एक बार का भोजन भी छूट जाए तो हाय हाय मच जाती है, पेट में चूहे कूदने लग जाते हैं। भगवान का धर्म तो इतना लचीला है, इतना आसान है। देखो, जहां पौषध में केवल उपवास का विधान है, वहां भगवान कहते कि नहीं, यदि नहीं होता कोई बात नहीं, एक बार भोजन कर लो, पर पौषध तो कर लो। पौषध का मतलब ही होता है विश्राम स्थल, कि आपने अपने लिए ये विश्राम के दिन निश्चित किए हुए हैं कि हाँ इतने दिन, ये दिन है चार, और चार भी चार दिन ही मांगे जा रहे हैं, कोई ज्यादा नहीं, कोई यूं नहीं कहा जा रहा आप क्योंकि पूरे मैंने आपको बस धर्म ध्यान में ही पड़े रहना है, नहीं, चार दिन की बात है कि ये चार तिथियां हैं, ये चार पर्व हैं, इन चार पर्वों पर आप क्या करेंगे, किसी एकांत शांत मंदिर या किसी धर्म स्थान में जाके आपको जाकर बैठना है, सामायिक संवर, स्वाध्याय ध्यान, कायोत्सर्ग आदि की आराधना करनी है, अपने ध्यान को गहराई देनी है, अपने सम, जो समता भाव है सामायिक के माध्यम से जो अपने आत्म स्वभाव की प्रतीति है उस प्रतीति को और गहराई देनी है, आत्मदर्शन को और प्रबल और प्रगाढ़ बनाना है। यदि आपका इतना ध्यान है तो निश्चित तौर पर आपको पौषध की लालसा होगी, पर जिनको समता की लालसा नहीं उनको पौषध की लालसा क्यों होगी? भैया जो स्वास्थ्य चाहेगा वही डॉक्टर के पास जाएगा, नहीं तो क्यों जाएगा? रोग बढ़ाएगा, फिक्र ही नहीं करेगा। औषध वही लेगा ना जिसको बीमारी है, और जो बीमार है और मुक्त होना चाहता है तो दवाई लेगा, मुक्त ही नहीं होना चाहता बीमारी से तो फिर क्यों लेगा, फेंक देगा इधर उधर। यही बात है यहां पर पौषध प्रतिमा की। वही पौषध प्रतिमा करेगा, वही इस संकल्प को दोहराएगा जो समता भाव को बढ़ाना चाहता है, जो अपने जीवन में शांति को बढ़ाना चाहता है। पर हमारे साथ बड़ी गजब की बात तो ये है ना कि हम सब कुछ बढ़ाना चाहते हैं एकमात्र शांति को छोड़ के। हम शांति नहीं बढ़ाना चाहते। हमने अपने भगवान का नाम वर्धमान दिया है, और मुझे बड़ी हंसी आती है जब वर्धमान क्यों कहते हो लोग, क्यों कहते हैं? तो भैया नाम क्योंकि पढ़े लिखे होते हैं ना, बस वही पढ़ा है सुना है तो बस फटाक से चेप देते हैं माथे पर। क्या क्यों वर्धमान कहते हो महावीर को? अजी क्योंकि ना जब भगवान माता के गर्भ में आए तब हो क्या बोलते उस जमाने के तो धन संपत्ति यही थे ना, हाथी बढ़ गए, घोड़े बढ़ गए और गायें बढ़ गई और धन और संपत्ति बढ़ गए, महलों में इजाफा हो गया, राज्य का विस्तार हो गया, इसलिए माता पिता ने उनका नाम वर्धमान रख दिया, क्योंकि सब कुछ बढ़ रहा था ना। लालची लोग हो इसलिए भगवान के अवतरण पर भी तुम्हें केवल और केवल धन दौलत ही बढ़ती हुई दिखाई देती है। ये लोभ तुम्हारी आंखों पर ऐसा पर्दा डालकर बैठा हुआ है कि भगवान का जन्म होता है तो, तो भी तुम्हें हाथी घोड़े बढ़ते हुए दिखाई देते हैं, क्योंकि हाथी घोड़े बढ़ गए, क्योंकि धन संपत्ति बढ़ गई, क्योंकि राज्य का विस्तार हो गया। पुद्गल के विस्तार में तुम महावीर के वर्धमानत्व को देखते हो। ये बड़ी गजब की बात है।
कि महावीर का नाम वर्धमान क्यों करे? क्योंकि जी सब बढ़ गया था ना, धन दौलत बढ़ गई, माता पिता का नाम और बढ़ गया, नाम हो गया, संपत्ति बढ़ गई, सब कुछ बढ़ गया, यहां तक कि परिवार भी बढ़ गया, सैनिकों में वृद्धि हो गई। इसलिए माता पिता ने कहा क्योंकि सब कुछ बढ़ा, धन भी बढ़ गया, दौलत, खजाना, हमारा राज्य, हमारे हाथी घोड़े, हमारी गौशाला, सब कुछ बढ़ गया है इसके आने से, तो हम इसका नाम वर्धमान रखेंगे। केवल केवल सांसारिक दृष्टिकोण। आपके आपको महावीर के जन्म से अज्ञान का अंधेरा घट गया है, ज्ञान का उजाला बढ़ गया है, समता भाव का प्रसार हुआ है, मैत्री में वृद्धि हुई है, प्रेम में बढ़ोतरी हुई है, उनके दया, करुणा और प्रेम में लोगों में, समाज में उसकी वृद्धि हुई, वो दिखाई नहीं देता कि महावीर की वजह से प्रेम बढ़ गया, वो कोई नहीं कहता। महावीर की वजह से धरती पर अहिंसा का बोलबाला बढ़ गया, वो कोई नहीं कहता। पहले इस हिंदुस्तान की धरा पर पहले वही काम चलते थे जो आज मुस्लिम या किसी अन्य संप्रदायों में चलते हैं। धर्म के नाम पर हिंसा, मार काट, धर्म के नाम पर अजीब अजीब परंपराएं, यज्ञों के नाम पर हजारों हजारों मूक पशुओं की बलि चढ़ाए जाने, ये सब कुछ चलता था धर्म के नाम पर। पर महावीर और बुद्ध ने इतनी जोर से इसके प्रति, इसके विरोध में आवाज उठाई, इसके प्रति इतना हल्ला मचाया कि बेशक उसके बाद भी सदियों तक, और आज भी ये चलता है, बहुत सारे लोग हैं जो देवी देवताओं के मंदिर में ये बलि का काम करते हैं, आज भी चलता है। पर याद रखना कि यदि कहीं किसी को बोलोगे तो वो इसे करेगा तो सही, पर परंपरा के नाम पर करेगा, धर्म के नाम पर करेगा, अपने मन में गिल्ट जरूर पाल कर रखेगा। ये गिल्ट पैदा करने का काम किया महावीर और बुद्ध ने। आपको ये दिखाई नहीं देता कि महावीर की वजह से अहिंसा का प्रसार हुआ है, आपको ये दिखाई नहीं देता कि महावीर की वजह से मैत्री बढ़ी है। हाँ, ये जरूर दिखेगा कि महावीर पैदा होते हैं, माँ के गर्भ में आते तो धन दौलत बढ़ जाती है। धन दौलत को बढ़ाने का काम करते हो, इसीलिए तो भगवान का नाम भी वर्धमान कर देते हो। क्यों? क्योंकि लोभी मन धन के अलावा और क्या बढ़ता हुआ देख सकता है, किस चीज से खुश हो सकता है वो? वो इसी चीज से खुश होता है, धन बढ़ जाए, पद बढ़ जाए, प्रतिष्ठा बढ़ जाए, नाम बढ़ जाए, काम बढ़ जाए, दाम बढ़ जाए, व्यापार धंधा ये सब कुछ बढ़ जाए तो उसको बड़ी आनंद होता है, उसको बड़ा मंगल होता है, बढ़िया सब कुछ बढ़िया हो गया, आनंद छा गया, मंगल आ गया। पर कभी ये नहीं सोचता कि मैं अपने समता भाव को और बढ़ाऊं, मैं राग द्वेष को और घटाऊं, समता भाव को और वृद्धिमान करूं और वर्धमान करूं, अपने आत्मिक गुणों को, अपने आत्म प्रतीति को, अपने सम्यक्त्व को, अपनी श्रद्धा को और निर्मल बनाऊं। नहीं करता आप कोशिश। हाँ, बाहर में तो पूरा जोर लगा देता है, एड़ी से चोटी तक, पसीने पसीने हो जाता है। वहां कुछ नहीं, वहां करता रहेगा, सुबह से लेकर शाम तक मगजमारी करता रहेगा। नींद भी खराब करनी हो तो करेगा, कोई बात नहीं, पर भैया नौकरी बजाने वाले लोग हैं तो बजानी पड़ेगी, करनी पड़ेगी मेहनत। करते हो, झक मारकर मेहनत करते हो, पर धर्म की वृद्धि के लिए क्या करते हो ये तो बताओ।
सालों से बस एक सामायिक करते आ रहे हो, महाराज हम तो सुबह बस उठते ही सामायिक करते हैं, सामायिक की याद आती है। भैया सामायिक में पड़े रहोगे, आगे भी बढ़ना है। हम्म, सामायिक अच्छी बात है, एक 48 मिनट तक अपने आप को सीमित कर देना, मर्यादित करना बहुत अच्छी बात है, परंतु केवल और केवल इसी चीज में पड़े रहना कि हाँ बस हो जाता है ना 24 घंटे में 48 मिनट बहुत है, नहीं, काफी नहीं है। भगवान कहते हैं अगले चरण में, अगले कदम पर बढ़ो। जैसे तुम हजार रुपए कमाते हो तो दूसरे दिन ये सोचते हो कि भैया कल हजार कमाया था तो आज 2000 कमाऊं। कल यदि मेरी दुकान पर 10 ग्राहक आए थे तो आज 15 तो आने चाहिए कम से कम। धन दौलत संसार, यदि मेरे पास एक घर है तो 2 घर हो जाए, मेरे पास 10 बीघे जमीन है तो 20 बीघा हो जाए। दुनियादारी में तो तुम सब कुछ बढ़ाने की सोचते हो, धर्म के मामले में इतने मूंजी, इतने कंजूस क्यों हो जाते हो? तो यहां पर है कि साम्य संस्कार दार्ढ्याय। अभी तक आप जो समता भाव की साधना किसी एक निश्चित समय पर कर रहे थे कि सुबह करेंगे, शाम करेंगे, दोपहर करेंगे, अब आप उसकी और दृढ़ता के लिए, उसकी और गहनता के लिए, कि आत्म भावों में और उतरने के लिए और अपने स्वभाव के नजदीक रहने के लिए आप 24 घंटे के लिए संसार का त्याग कर देंगे, साधु हो जाएंगे। इसी को पौषधोपवास कहते हैं, साधु हो जाना, 24 घंटे के लिए पूरी तरीके से सन्यासी हो जाना। और ये 24 घंटे की बात की जा रही है आपको, चार महीने के मतलब 4 दिन, चतुर्पूर्व्या, इन 4 पर्वों में साम्य संस्कार दार्ढ्याय, समता भाव की दृढ़ता के लिए और गहनता के लिए श्रावक को क्या करना चाहिए? पौषधोपवास करना चाहिए। अब ये 4 दिन तो आपके लिए बड़े भारी हो जाएंगे, कहेंगे ये 4 दिन, यहां तो एक दिन नहीं होता, 4 दिन कौन करेगा? इसीलिए तो इतनी अशांति दुनिया में क्यों है? सुनते सब हो, जानते सब हो, पर करते कुछ नहीं हो। कहोगे कि हम भगवान महावीर के अनुयायी हैं, परंतु करनी तुमको मनमर्जी होती है। स्वच्छंदता का, स्वच्छंदता का त्याग नहीं करना होता। अपनी कामनाओं के पीछे दौड़ने वाली वो जो गुलामी है, उस गुलामी को तुम छोड़ना नहीं चाहते। और जब तक ये गुलामीता नहीं छूटेगी तब तक धर्म का जागरण ही नहीं होगा, धर्म की ललक ही पैदा नहीं होगी, कोई लालसा ही पैदा नहीं होगी। जो धर्म के लालसावान लोग होते हैं उन्हीं के जीवन में ये पौषध आदि प्रतिमाएं स्थान रखती हैं, मायने रखती हैं। आजकल पहली बात तो ये कि व्रतधारी श्रावक मिलने ही बड़े कठिन है, प्रतिमाधारी तो बहुत दूर की बात है। व्रतधारी श्रावकों का मिलना ही बड़ा दूभर हो गया है। हाँ ठीक है, सामायिक संवर करने वाले थोड़े बहुत थोकड़े और स्वाध्याय करने वाले लोग मिल जाते हैं, पर व्रती श्रावक जिन्होंने अपने जीवन में इन व्रतों को ग्रहण किया हो, ऐसे व्रती श्रावकों को, और इनमें कुछ भी कठिन नहीं है। ऐसा नहीं है कि व्रत ले लेना कोई बहुत ज्यादा कठिन पड़ेगा आपके लिए। आगार का मतलब ही होता है छूट। आपको तो इतनी सारी छूटें मिल रही हैं भैया। बाजार में यदि कोई एक के साथ एक फ्री वाली जो बात आती है ना कि थोड़ा सात परसेंट, सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट, पचास परसेंट कम मिलेगा दाम, तो कैसे टूट पड़ते हो दुकान पर कि भैया इतना परसेंट कम है, अरे कमाल हो गया। सौ की चीज यदि आपको साठ में मिलती हो तो आप दुकान की तरफ भागते हो सर पे पांव लेके। पर यदि व्रतों को भगवान महावीर ने कहा कि देखो इतनी छूटों के साथ तुम व्रत को ग्रहण करते हो, कर सकते हो, और तब भी तुम व्रत ग्रहण नहीं करते, और फिर भी मुफ्त में श्रावक जी कहलाते हो। हमारे साधु संत भी तो बड़ा गजब करते हैं ना, कोई भी आएगा कोई भी आएगी तो बस श्रावक और श्राविका जी। इतना आसान है श्रावक या श्राविका होना, क्योंकि बस एक सामायिक कर लेते हो, प्रवचन सुन लेते हो रेगुलर, गुरु महाराज होते हैं स्थानक में तो दर्शन कर आते हो, जब विहार होते हैं तो थोड़े बहुत विहार करवा देते हो इधर उधर, और हो गए श्रावक जी। जब तक व्रतों की आराधना नहीं, प्रतिमाओं का पालन नहीं, तब तक श्रावक कैसे? तो श्रावक का मतलब ही होता है जिसके जीवन में व्रत है, जिसके जीवन में कोई शुभ संकल्प है, शिव संकल्प को साथ लेकर चलने वाला, परमात्मा भाव को साथ लेकर चलने वाला सांसारिक व्यक्ति श्रावक और श्राविकाएं कहलाते हैं। हैं संसार में परंतु निष्ठा परमात्मा में होती है। रह रहे हैं कहीं परंतु उनकी उनके मन का धागा परमात्मा से सत्य से जुड़ा रहता है, इसलिए तो श्रावक कहलाते हैं। तो व्रतों की आराधना करना बड़ा सरल है और उन पर हमारी चर्चा हो चुकी है। यदि आपको इच्छा है जानने की कि किस तरीके से व्रतों को ग्रहण किया जाता है, क्या हम इन व्रतों को ग्रहण कर सकते हैं, तो बिल्कुल आसान है, कोई इसमें समस्या नहीं है। किसी भी तरीके से आपका जीवन जैसा चल रहा है इसमें बस थोड़ा बहुत बदलाव आएगा, थोड़ा बहुत। आपकी दुकान नहीं रुकेगी, आपके रिश्ते नाते नहीं रुकेंगे, आपके सांसारिक कृत्य नहीं रुकेंगे, वो सब चलते रहेंगे। हाँ, पर इन चीजों में चलते हुए में कुछ अच्छी चीज ऐड हो जाएगी, कुछ ऐसी बेहतर चीजें, बेहतर बातें ऐड हो जाएंगी जिनको सत्संग कहते हैं, जिसको सत्य का संग कहते हैं। पर कितने लोग हैं जो सत्य का संग चाहते हैं? संसार का तो सभी चाहते हैं। किसी की पत्नी जल्दी मर जाए तो फिर पति का हाल देखो, या किसी का पति जल्दी मर जाए तो पत्नी का हाल देखो। महीनों तक, सालों तक बस एक ही रोना होता है, चली गई छोड़कर, चली गई छोड़कर। बहुत सारे लोगों को देखता हूं मैं ऐसे, कहीं स्त्री अकेली रह जाती है तो पुरुष के लिए रोती है, कहीं पुरुष अकेला रह जाता तो अपनी पत्नी का रोना रोता है। महाराज जब से गई है बस मैं तो अकेला हो गया, जीवन जीने कैसी थी, बस सब चीजें तो वही संभालती थी, वही करती थी, मुझे तो कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं पड़ती थी, आज चली गई तो आज रोता हूं।
संसार का तो संग चाहते हो ना, सत्य का संग कौन चाहता है? जो साधु बातें हैं, जो जीवन में संतत्व है, जो समता है, इसका संग कौन चाहता है? आत्मा का संग कौन चाहता है? जिसमें हो उसका संग कौन चाहता है? आत्मा में ही सदाकाल हो, सदाकाल यही रहोगे, इससे ऊपर नीचे दाएं बाएं हो भी नहीं सकते हो। आत्मा में ही हो सदाकाल से, परंतु संग कौन चाहता है? और रही जाए ना, कौन ध्यान दे इन बातों पर? धन कमाएं या आत्मा की बात सोचें, अपने बेटे बेटी ब्याहें या हम धर्म कर्म करने की बात सोचें? तो इसलिए बिल्कुल लुटे पिटे रहते हो, तुम पे ओझ नहीं है, तेज नहीं है, जीवन में कोई आ, ये कह सकते हैं कि जीवन में कोई मूल्य भी नहीं है। बस ठीक है, कीड़े मकोड़ों की तरह जन्म लेते हैं, बस आते हैं, जीते हैं और मर जाते हैं, खाते पीते उठते बैठते। भोग भोगने की बात है तो तुम तुम ये सोचते कि तुम ज्यादा बेहतर भोगते तो नहीं, पशु पक्षी कीड़े पतंगे तुमसे ज्यादा बेहतर भोगते हैं। तुम्हें तो रुकावट भी है, सामाजिक बंधन है, पारिवारिक बंधन है, धार्मिक मर्यादाएं हैं। पशु पक्षियों को तो वो भी नहीं है। तुम्हारे भोग में तो कितने सारे व्यवधान है, उनको तो वो भी व्यवधान नहीं है, वो भी रुकावट नहीं है। यदि ये सोचते हो कि इन वजहों से हम मनुष्य हैं और हम श्रेष्ठ हैं तो नहीं, परमात्मा कहते हैं कि धर्म की वजह से श्रेष्ठ हो, विवेक की वजह से श्रेष्ठ हो। प्रज्ञा है तो श्रेष्ठता है, विवेक नहीं, ज्ञान नहीं, बोध नहीं, धर्म नहीं, और धर्म का उल्लास नहीं, धर्म का उत्साह नहीं, तो किस तरीके का श्रेष्ठता, कौन से श्रेष्ठता की? क्योंकि हमने ऊंचे खानदान में जन्म लिया है, क्योंकि ऊंचा कुल, ऊंची जाति में जन्म लिया है, ऊंचा वर्ण है हमारा, ऊंचा आश्रम है हमारा। ये कोई श्रेष्ठता की, श्रेष्ठता के पैमाने नहीं है। श्रेष्ठता घटित होती है धर्म से, और धर्म की आराधना के लिए धर्म घटित होता है आपके पुरुषार्थ से, आपके समर्पण से। कितना समर्पित होते हो। तो पौषध है धर्म के लिए समर्पित होने के लिए चार दिन देना, ज्यादा भी नहीं मांगे जा रहे, महीने में केवल चार दिन मांगे जा रहे हैं। और यदि ये चार दिन भी नहीं दिए जाते तो सोचो कि खुद हो कहाँ, अभी कौन सी दुनिया में जी रहे हो कि चार दिन भी आप धर्म के लिए नहीं दे सकते। और धर्म के लिए नहीं है, किसी और के लिए नहीं, कि चार दिन भी हम अपने लिए नहीं दे सकते, तो भैया जी किसके लिए रहे हो? तो ये चार दिनों पर निश्चित तौर पर आपको चिंतन करना चाहिए, इन पर विचार करें। यदि आप करोगे तो निश्चित तौर पर जीवन दिव्य बनेगा, भव्य बनेगा, सुंदर बनेगा। इन्हीं भावनाओं के साथ ओम शांति।